अजवाइन की पत्तियाँ या अजवाइन के बीज आमतौर पर खाने का स्वाद बढ़ाने और उसे डाइजेस्टिव बनाने के लिए मसाले के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। अजवाइन अपनी खुशबू की वजह से जाना जाता है। पराठा रोटी मठरी में इसका स्वाद निखर के आता है। मैदे से बनी बहुत सी चीज़ों में इसे मुख्य रूप से डाला जाता है ताकि मैदा आसानी से पच जाए। आयुर्वेद में इसका खास स्थान है, जहां इसका बीज ही नहीं बल्कि इसकी पत्तियां भी बेहद गुणकारी मानी गई हैं, जिसके बारे में अक्सर लोग जानते नहीं हैं। हालांकि ये पत्तियां अजवाइन के बीजों से नहीं आती हैं। जी हाँ, आप ये सोच रहे होंगे कि अजवाइन की पत्तियां अजवाइन के बीजों से नहीं आती तो आती कहाँ से हैं? असल में ये अजवाइन से ग्रो किया हुआ पौधा नहीं है, लेकिन इसकी खुशबू और इसके फ़ायदे अजवाइन के हैं। भारत में इसको अजवाइन के पत्तों के नाम से जाना जाता है। अजवाइन के पत्तों से मशहूर इस प्लांट को इंडियन बोरेज के नाम से जाना जाता है। इसकी पत्तियां हरी, गूदेदार और चमकदार होती हैं। ये प्लांट देखने में बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए आज हम आयुर्वेद के नज़रिए से अजवाइन की पत्तियां की खूबियां और इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में जानेंगे। अजवाइन की पत्तियों में विटामिन ए, विटामिन के और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण काफ़ी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसकी पत्तियों का रस पीने से या इसकी तीन चार पत्ती चबाने से थकान और कमजोरी दूर होती है। सर्दी खांसी होने पर आप इसकी पत्तियों की चाय बनाकर पी सकते हैं। अजवाइन की पत्तियों का पानी पीने से बॉडी डिटॉक्स होती है। इसका पानी बनाने के लिए हमें इसकी आठ दस पत्तियाँ मिक्सी में पीसनी है और उसको पानी में मिलाकर छानकर पीना है। टेस्ट को बढ़ाने के लिए आप उसमें एक दो बूंद नींबू के रस की और थोड़ा चाट मसाला भी डाल सकते हैं। जो लोग घुटनों की बीमारी से जूझ रहे हैं, ये उनके लिए काफ़ी लाभदायक है। यह हड्डियों की सूजन कम करने में बेहद कारगर है। आपको गर्म पानी में अजवाइन के पत्ते डालकर उबालने होंगे, फिर उस पानी से घुटनों की सिकाई करनी होगी। सर्दी खांसी होने पर आप गर्म पानी में अजवाइन की पत्ती डालकर उबालें और फिर भाप लें।
आप इसकी पत्तियों से सब्जी बना सकते हैं, चटनी बना सकते हैं और इसके पकौड़े तो बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। ये एक हर्बल प्लांट है और ये हर घर में होना चाहिए। अभी हम सबसे पहले जानेंगे कि इसे उगाना कैसे है। इसे उगाने के लिए इसकी कटिंग ऊपर से तोड़नी है और डायरेक्ट इसको मिट्टी में लगाना है। आप तीन से चार कटिंग लगा सकते हैं। ये कटिंग्स तेज़ी से बढ़ती हैं। अगर आपके पास कटिंग अवेलेबल नहीं है तो आप इसे नर्सरी से परचेज कर सकते हैं या इस प्लांट को ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। मिट्टी बनाते समय हमें ध्यान रखना है कि इसकी मिट्टी सॉफ्ट होनी चाहिए, उसमें कोई कंकड़ पत्थर नहीं होना चाहिए और मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए, क्योंकि इस पौधे को पानी ज़्यादा पसंद नहीं है तो इसमें ज़्यादा पानी रहेगा तो ये पौधा सड़ जाएगा। मैंने मिट्टी के ऊपर डिटेल वीडियो बनाया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। ये एक हार्डी प्लांट है, आप इसे कहीं भी रख सकते हैं, जहाँ पूरे दिन धूप आती है वहाँ भी आराम से ग्रो करता है और जहाँ दो तीन घंटे धूप आती है वहाँ भी आराम से ग्रो करता है। और पानी, इसकी मिट्टी सूख जाती है तभी इसमें पानी दें, इसको पानी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। आप इसमें महीने में एक बार घर का बना हुआ कोई भी फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। मैंने फर्टिलाइज़र के ऊपर डिटेल वीडियो बनाया है जिसे आप चेक कर सकते हैं। वैसे तो इस प्लांट पर कोई कीड़े, कोई इंसेक्ट नहीं लगते हैं, फिर भी अगर आपको इसकी पत्तियों में कुछ लग रहा है तो आप पहले इसकी पत्तियाँ निकालें, फिर घर का बना हुआ कोई भी पेस्टिसाइड्स दें। मैंने organic pesticides पर वीडियो बनाया है, आप चेक कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मेरा प्लांट कितना बुशी है। इसे बुशी बनाने के लिए एक ही ट्रिक है, आप जब भी इसको हार्वेस्ट करते हैं, यूज करने के लिए लेते हैं, तो हमेशा ऊपर से लें। ऊपर से लेंगे तो क्या होगा कि इसमें से डबल ब्रांच निकलेंगी, तो हमारा प्लांट बुशी हो जाएगा। अभी ये मैंने एक महीने पहले लिया था, अब इसमें से दो ब्रांच निकली हैं, ये आप देख रहे हैं। इसकी पत्तियां अभी मैंने हार्वेस्ट की हैं। मैं इसमें से इतना लेती हूँ पर ये कम नहीं होता है। ये एक ऐसा प्लांट है जो सालों साल चलता है, इसे आपको बार-बार लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इस एक वीडियो में अजवाइन के पौधे के ऊपर पूरी जानकारी देने की कोशिश की है, फिर भी कुछ रह गया है, आपको कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।